कहीं आप परिवार के लिए राशन के साथ कोरोना तो घर पर नहीं ला रहे हो सकता है कि आपके साथ राशन की लाइन में खड़ा व्यक्ती कोरोना संक्रमित हो या हो सकता है कि जिसोप भोगता का अंगुठा मशीन पर लगा है वो कोरोना संक्रमित हो ये सब हम आपको भैबी करने के लिए नहीं कह रहे हैं यह हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आप सचेत हो जाएं ताकि आप राशन लेने जाएं लेकिन कोरोना ना लाएं फरिदबाद के सभी राशन डिपो पर मशीन पर अंगुठा लगवा कर राशन बत्रत किया जा रहा है कोरोना जैसी वेश्विक म हमारी बढ़ती हुई और विकराल रूप ले रही है लेकिन सरकार ने डिपो होल्डर के लिए कोई ऐसी गाइडलाइन जारी नहीं की है जिससे संक्रमन को रोका जा सके वहीं डिपो होल्डर भी सरकार के आदेश पर अंगुठे का निशान लगवा कर राशन वित्रत करते हैं जिससे संक्रमन फैलने का खत्रा अत्यादिक है लेकिन सरकार और जिला प्रशासन इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा आपकी स्क्रीन पर दिख रहा ये राशन डिपो परवतिय कॉलोनी का है जहां लोगों को मशीन पर अंगुठा लगवा कर उन्हें अनाज दिया जा रहा है एक ही मशीन पर एक के बाद एक व्यक्ति अंगुठा लगा कर अनाज ले रहे हैं जबकि इस मशीन को कहीं भी सैनिटाइज नहीं किया जा रहा एसे में यदि कोई स संक्रमें तो राशन लेने के लिए यहां आता है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि संक्रमन का खतरा कितना ज्यादा है। राशन लेने आए एक व्यक्ति ने बताया कि राशन टिपो के माध्यम से संक्रमन बढ़ने का खतरा लगातार बढ़ा हुआ है क्योंकि अनाज लेने वाले व्यक्ति को मशीन पर अंगुठा लगाना पड़ता है जो कि उसकी मजबूरी बनी हुई है ऐसे में ये बिमारी दू वही जब राशन टिपो होल्डर भोला गर्ग से बातचीत की गई तो उन्होंने माना कि सरकार की गाइडलाइन के अनुसार विबिना अंगुठा लगवाए राशन वित्रत नहीं कर सकते ये उनकी मजबूरी है दूसरे ते टच्छे काम हो रहा हूं उठा से हमारे पिछली गली में कोरोना वाइरस के साथ मरीज पाए रही है और वो उनकी गली सी इंक रहते हैं वहां से भी काड आई थे लेने के लिए दिया तो ऐसे में सरकार से हमारा हक है हमारा को जो सरकार की नीकी है क्या करेगी सर लाकार